हेई गुरु लोग तो क्या तुम्हें पता है कि सोनी और मार्वल वालों के बीच में चल रही है स्पैडमेन को लेके लड़ाई हां मतलब लेटरल लड़ाई नहीं लेकिन सोनी वाले चाहते हैं कि वो नोवे होम पार्ट टू बनाए और मार्वल वाले चाहते हैं कि वो अपन और सूनी वाले अब पैसो के पीछे भाग रहे हैं ना कि Spider-Man की Legacy के पीछे वहीं पर Marvel वाले Spider-Man 4 Ground Level की बनाना चाहते हैं जिसमें वो Kingpin और Daredevil जैसे लोगों को शामिल कर सके और Spider-Man की Legacy को और जादा आगे बढ़ा सके चलो अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि क्या Spider-Man नूवी Home Part 2 बनानी चाहिए या नहीं तो देखो यार अगर नूवी Home Part 2 बनती है तो सबसे जाज़ा मज़ा हम Spider-Man फैंस को आएगा क्योंकि हम लोग दो भी Tom और Andrew को एक साथ देखना चाहते हैं लेकिन किसी अच्छे से सिनर्यों में अगर सोनी वाले सिर्फ पैसा कमाने के लिए तिनों को एक साथ लेकर आते हैं तो वो उनकी स्टोरी के साथ जस्टिस नहीं कर पाएंगे और सोनी वालो को ये बात समझने चाहिए और इस मूवी से Tom Holland की स्टोरी में भी कोई खास फारक नहीं पड़ेगा नहीं एंड्रू की तो मैं सिर्फ सोनी वालो से इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर पैसा चापना है तो Amazing Spider-Man 3 बनाओ ना कि नोवियों पढ़तू सोनी वालो भाई लोक मेरी बात मानो एंड्रू कार फिल तुम्हारे लिए RDJ की तरह साबित हो सकता है वो तुम्हारे यूनिवर्स को आस्मान की उच्छायों में लेके जा सकता है और हमें एक ग्रांड़े लेवल की Spider-Man 4 चाहिए टॉम्हारे के साथ और The Amazing Spider-Man 3 चाहिए एंड्रू गार्फिल के साथ तो उसे Venom से मिलवाओ और Amazing Spider-Man 3 लेकर आओ अगर तुम मेरी बात से सहमत हो तो कोमेंट्स में बताओ अब थार का थोड़ा फेक के मारो और सब्सक्राइब करो